हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने कहा था कि हम औसत चैप्टर के औसत चैप्टर के बुक के क्वेश्चन करेंगे, तो इसी प्रकार से अब हम इस लेक्चर को शुरू करते हैं जिसमें औसत के शुरुआती 16 क्वेश्चनों को हम कंप्लीट सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस प्र-, इस लेक्चर की। देखिए, सबसे पहले तो हम यहाँ पर पहला प्रश्न पढ़ते हैं। यहाँ पर कहा गया है तीन संख्याओं का औसत 145 है, सबसे बड़ी संख्या 180 है, शेष दो संख्याओं का अंतर 15 है, सबसे छोटी संख्या क्या होगी। प्रश्न बन रहा है सबसे छोटी संख्या क्या होगी। तो क्वेश्चन को बेसिक तरीके से शुरू से समझते हैं। तीन संख्याओं का औसत 145 है, तो सबसे पहले हमें पता है कि संख्या कितनी है, संख्याएं तीन हैं, औसत भी हमें दिया हुआ है, तो संख्या और औसत हमारे को पता है 145। अब यहाँ पर जब हमें संख्या पता होती है और औसत पता होता है तो हम योग निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर औसत को जब आप संख्या से गुणा करेंगे तो यहाँ पर इसका मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो तीन पाँच पंद्रह, एक बच गया, तीन चौक बारह, बारह और एक तेरह, एक बच गया, तीन एकम तीन और एक चार, चार सौ पैंतीस इसका योग आ जाएगा। तो सबसे पहली लाइन को हमने डिकोड कर दिया। इसके बाद में ये कहा गया है कि सबसे बड़ी संख्या 180 है। अब देखिए आपके पास में तीन संख्याओं का यहाँ पर योग आ चुका है जो कि है 435। अब इस 435 में आपको कहा गया है कि एक सबसे बड़ी संख्या 180 है। आप ये मान लीजिए कि ए जो है वो सबसे बड़ी संख्या है और उसका मान 180 है, तो यहाँ पर बी और सी का योग निकल जाएगा। तो यहाँ पर हम फ्लो में आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। बी और सी जो है इसका योग कैसे निकालेंगे, 435 में से 180 को आप घटा दीजिए तो यहाँ पर जो आएगा वो आएगा 255। ये 255 आपको निकल चुका है बी और सी का योग। तो यहाँ पर अब हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन को पढ़ते हैं। तथा यह कहा गया है कि शेष दो संख्याओं का अंतर 15 है। शेष दो संख्याएं मतलब बी और सी, क्योंकि ए तो आपको दे दी गई है, तो बी और सी का अंतर आपको दिया गया है, बी और सी का आपको अंतर दिया गया है जो कि है 15। अब यहाँ पर आपके पास दो इक्वेशन है, एक और एक ये दो। दो इक्वेशन में एक प्लस की इक्वेशन एक माइनस की इक्वेशन, इसे हम विलोपन विधि से करेंगे। इसमें दोनों इक्वेशंस को हम जोड़ देंगे तो यहाँ पर सी से सी कैंसिल हो जाएगा, बच जाएगा बी। तो बी को दो बार जोड़ने पर टू बी आएगा और यहाँ पर इन दोनों इक्वेशन को जोड़ेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 270। इस प्रकार से हम बी का मान निकाल लेंगे जो कि आएगा 135, दो से डिवाइड कर पे करके। अब देखिए अभी भी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ है क्योंकि हमसे पूछा गया है सबसे छोटी संख्या कौन सी है। तो ए हमारे पास 180 है, बी 135 है। अब सी का मान भी निकाल लीजिए तो क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर हम एक इक्वेशन लेते हैं बी माइनस सी और उसका मान था 15।
अब आपके पास में बी का मान आ चुका है 135, तो सी का मान आप आसानी से निकाल पाएंगे। तो यहाँ पर जो है सी का मान आ जाएगा 120। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप, आप कंपेयर कर सकते हैं सबसे छोटी संख्या, क्योंकि प्रश्न सबसे छोटी संख्या पे था। देखिए यहाँ पर 135 जो है बी का मान आ गया और वो ऑप्शन में भी आपको दिख रहा है, लेकिन वो गलत आंसर होगा क्योंकि आपसे सबसे छोटी संख्या पूछी गई थी, इसीलिए सी का मान पूरा अंत तक निकालना जरूरी था। इसका आंसर आएगा 120। चलिए अगला प्रश्न करते हैं, अगले प्रश्न को समझते हैं। अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है, 20 विद्यार्थियों की औसत उम्र 15 वर्ष है। फिर से वही वाली बात है, आपके पास में संख्या है और आपके पास में औसत है। तो जब भी आपके पास संख्या होती है और आपके पास औसत होता है तो सबसे पहले आप योग निकालते हैं। तो 20 विद्यार्थी हो गए हैं, औसत हो गया है इनका 15, तो योग आ जाएगा, औसत में संख्या का गुणा कर दीजिए तो ये आ गया 300। अब आगे बढ़ते हैं, इसके बाद में 300 तो ये 20 की संख्या का औसत का योग निकल चुका है। इनके अब प्रश्न आगे बढ़ते हैं, उनके अध्यापक का उम्र। तो सबसे पहली बात तो प्रश्न आगे क्या बढ़ रहा है, अध्यापक का उम्र। इस प्रश्न को यहाँ से हमें तोड़ना है। उनके अध्यापक का उम्र उन सभी 21, देखिए अभी तो 20 बोला था, अब 21 कैसे हो गए, क्योंकि अध्यापक को इंक्लूड कर दिया गया है। तो उन सभी 21 की उम्र के औसत से 30 वर्ष अधिक है। अब इस बात को समझिएगा, अधिक है बोला गया मतलब यहाँ पर अंतर आएगा, तो 30 अंतर है किसका, अध्यापक की उम्र का और 21 के औसत का। तो सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि टीचर जो है उसकी उम्र आप मान लीजिए कि एक्स वर्ष है। अब प्रश्न अंत में कहा गया है कि अध्यापक की उम्र बताइए, यानी अल्टीमेटली आपको पता करना है कि एक्स का मान क्या होगा। तो यहाँ पर यह कहा गया अध्यापक की उम्र और 21 के औसत। तो सबसे पहले तो 21 का औसत निकाल लीजिए। आपके पास संख्या है 21, आपको औसत निकालना है। तो यहाँ पर ध्यान से समझिए, 21 यहाँ पर स्टूडेंट्स की संख्या है, ये 20 का योग है। तो यदि आप 21 का औसत निकालना चाहते हैं तो यहाँ पर पहले तो ये 20 का योग है, और यदि इसकी मैं टीचर की उम्र को मैं ऐड कर देता हूँ जो कि हमने x मान ली है, तो ये जो निकला है 300 प्लस एक्स, ये 300 प्लस एक्स 21 का योग हो गया है। इसमें यदि आप 21 संख्या को डिवाइड करते हैं तो आपको 21 का औसत पता चल जाएगा। तो ये संख्या जो भी आएगी वो 21 का औसत होगा। तो प्रश्न कहता है कि अध्यापक की उम्र, तो अध्यापक की उम्र है x और 21 का औसत, 21 का औसत हमने निकाल लिया है 30 प्लस एक्स बटा में 21। इसका अंतर जो है 30 दिया गया है। प्रश्न को आप शांति से पढ़ोगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो एलसीएम लेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 21x ब्रैकेट, इसको ब्रैकेट के अंदर लेके चलना है। तो जब आप ब्रैकेट खोलेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस तीन सौ माइनस एक्स और ये डिवाइडेड में इक्कीस इज इक्वल्स टू थर्टी। अब यहाँ पर आप इसको सॉल्व कर लीजिए तो इक्कीस एक्स में से एक्स गया तो बीस एक्स बचा। इस तीन सौ, इस इक्कीस को आप यहाँ पर तीस से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो यहाँ पर आ गया माइनस तीन सौ बराबर में 630। अब यहाँ पर बीस एक्स बराबर इस 300 को इस तरफ लेकर जाएंगे तो हो जाएगा 930, ये 0 से 0 कैंसिल हो गया तो x का वैल्यू आ जाएगा 93/2, जो कि होता है छियालीस दशमलव पाँच या छियालीस सही एक बटा दो। तो इसका सही आंसर होगा तीसरा, यानी छियालीस सही एक बटा दो। तो चलिए मैंने इसका आंसर आपको बता दिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या होगा। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। एक कंपनी प्रथम तीन महीनों के दौरान, देखिए संख्या कितनी दी है, तीन महीनों के दौरान औसतन 3500 खिलौने बनाती है। तो सबसे पहली बात तो हमारे पास में संख्या और औसत है। आपको पता है क्या करना होता है जब संख्या और औसत होती है, तो सबसे पहला काम करिए योग निकाल लीजिए। तो संख्या कितनी है, तीन महीने, औसत कितना है 3500, तो योग निकाल लीजिए इसका पैंतीस तिया एक सौ पाँच और यहाँ पर डबल जीरो से आप गुणा करेंगे तो यह आ जाएगा दस हज़ार पाँच सौ, यानी तीन महीनों में, शुरुआती तीन महीनों में दस हज़ार पाँच सौ खिलौने बनते हैं। अब प्रश्न कहा गया है आगे, शेष नौ महीनों में कंपनी प्रतिमाह औसतन कितने खिलौने बनाए। अब प्रश्न बन रहा है नौ महीनों में कितने खिलौने बनेंगे, जबकि पूरे वर्ष के दौरान प्रतिमाह औसतन चार हजार चार सौ खिलौने बनते हैं। तो देखिए पूरे वर्ष का आपको औसत दिया हुआ है, शुरुआती तीन महीने का औसत औसत दिया है और बीच के नौ महीनों का पूछ रहा है। तो सबसे पहले आप ये करिएगा कि पूरे बारह महीनों का आपको जब औसत दिया है चार हज़ार चार सौ, तो आप बारह महीनों का योग निकाल लीजिए। तो बारह महीनों का योग आ जाएगा, गुणा करना है चार हज़ार चार सौ में बारह का, बारह चौक अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस और चार बावन, इस प्रकार से ये दो जीरो लगा दीजिए। तो ये जो योग आया है ये बारह महीने का है, ये जो योग आया है ये तीन महीने का है। तो यदि आप बारह महीनों में से तीन महीनों को माइनस करेंगे तो नौ महीने में बचेंगे। बारह महीने में बावन हज़ार आठ सौ खिलौने बने थे, तीन महीनों में दस हज़ार पाँच सौ खिलौने बने थे। इस प्रकार से इसका अंतर जो होगा वो होगा दो तो दो ही हो जाएगा और ये हो जाएगा बयालीस, यानी नौ महीनों, नौ माह के अंदर बयालीस हज़ार तीन सौ ये योग, ये देखिए ये हो गई संख्या, ये हो गया योग। इस प्रकार से आपको अब चाहिए औसत नौ महीनों का, तो बयालीस हज़ार तीन सौ में आप नौ को डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा नौ चौक छत्तीस, बच गया छः, नामी साती तिरसठ, ये आ गया सैंतालीस सौ। इसका सही आंसर, तो इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर चार, सैंतालीस सौ। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न क्या होगा समझते हैं। तो यहाँ पर मैं इस क्वेश्चन को पढ़ लेता हूं पहले पूरे। सोलह व्यक्तियों की औसत मजदूरी एक अन्य व्यक्ति को शामिल करने से एक घट जाती है और उस व्यक्ति को सौ रुपये प्रति माह के हिसाब से मजदूरी दी जाती है।
100 व्यक्तियों की औसत मजदूरी रुपए में क्या होगी। यहाँ पर प्रश्न बन रहा है 16 व्यक्तियों की औसत मजदूरी आपको निकालनी है। तो देखिए सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को बेसिक तरीके से समझते हैं। आपको पहली बात तो संख्या दे दी गई है और संख्या कितनी दी गई है, 16। अब यहाँ पर कहा गया औसत मजदूरी एक अन्य व्यक्ति को शामिल कर लेने से, यानी बाद में ये व्यक्ति जुड़ेगा, तो सबसे पहले तो औसत मजदूरी एक से घट जाती है। तो सबसे पहली बात तो आपको औसत मजदूरी पता नहीं है कितनी है, तो जब नहीं पता होता है तो हम मान लेते हैं कि एक्स होगी। अब देखिए आपके पास संख्या है, औसत है, तो सबसे पहली बात आप क्या निकालेंगे, योग निकालेंगे। तो इनका योग आ जाएगा सोलह एक्स, यानी कि इन सोलह मजदूरों का औसत आपने शुरुआत में निकाल लिया, सोलह एक्स हो गया। अब इसके बाद में एक व्यक्ति को आपको ऐड करना है, तो ये व्यक्ति कितने हो जाएंगे अब सत्रह, सोलह तो पहले ही थे। अब कहा गया है कि शामिल कर लेने से एक घट जाती है, तो औसत एक घट गया तो x minus एक हो गया, x minus एक हो गया। अब यहाँ पर सत्रह संख्या है, औसत इतना है, तो योग निकाल लीजिए, सत्रह का गुणा करिए औसत में, तो यहाँ पर आ जाएगा सत्रह एक्स माइनस सत्रह। तो ये देखिए ये नया योग आया है सत्रह का और ये योग है सोलह का। अब प्रश्न को कैसे पढ़ेंगे आगे, और उस व्यक्ति को कितना मिलता है, सौ रुपये, यानी उस एक इंडिविजुअल व्यक्ति के बारे में बताया गया है कि उसे सौ रुपये मिलता है। अब देखिए यदि इस सत्रह के योग में से आप सोलह के योग को घटा देंगे तो ये सोलह को जो मिलता था वो तो पहले भी मिलता था, यहाँ पर ये जो सौ रुपये की राशि दी गई है यही वो अंतर है जो कि इन दोनों के बीच में होगा। तो आप सत्रह एक्स माइनस सत्रह में से सोलह एक्स को माइनस कर देंगे, क्योंकि ये योग है सत्रह का और ये योग है सोलह का, तो इसके बाद में जो अंतर बचेगा वो सोलह सौ रुपये होगा। अब इसको घटा देते हैं तो सौ सत्रह एक्स में से सोलह एक्स गए तो एक्स बच गए, ये माइनस में सत्रह और यहाँ पर आ गया सौ, तो यहाँ पर एक्स बराबर सौ प्लस में सत्रह, तो टोटल हो गया एक सौ सत्रह। तो इसका आंसर क्या आएगा, एक सौ सत्रह। और आपको x का मान निकल गया है। अच्छा पूछा क्या गया था, सोलह व्यक्तियों की औसत मजदूरी। हमने सोलह व्यक्तियों की औसत मजदूरी कितनी मानी थी, x मानी थी। इस प्रकार से x का मान कितना आ गया, एक सौ सत्रह। तो इसका सही आंसर क्या होगा, एक सौ सत्रह। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है देख लेते हैं। पहले प्रश्न पढ़ लेता हूँ। एक बल्लेबाज ने बीस पारियों में यानी पाली खेली, बीस पारियां खेली और वह हर पाली में आउट हो गया। बीसवीं पाली में उसके द्वारा बनाए गए दस रन, यहाँ पर ये दस लिखा हुआ है, दस रनों ने उसकी औसत रन संख्या को एक कम कर दिया, तो बीसवीं पारी तक उसकी औसत रन संख्या क्या है। चलिए अब इसको बेसिक तरीके से सबसे पहले समझ लेते हैं। एक बल्लेबाज ने पारियां कितनी खेली, बीस पारी, और वह हर पारी में आउट हो गया। बीसवीं पारी में जब वह खेल रहा था तो बीसवीं पारी में उसने दस रन बनाए। चलिए अब इस क्वेश्चन को करते हैं। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन में सबसे पहली बात एक छुपी हुई बात है कि यदि उसने बीस पारियां खेली हैं और अंतिम पारी में दस रन बनाए हैं तो यही वो अंतर होगा जो उन्नीस पारी में खेले गए रन और बीस पारी में खेले गए रनों का होगा। तो सबसे पहले आप समझ लीजिए कि उन्नीस पारी उसने जब खेली होगी, तो उसका औसत एक्स रहा होगा, जैसा प्रीवियस क्वेश्चन था। 19 पारियां खेली हैं तो एक्स औसत है, तो अब यहाँ पर हम योग निकाल लेते हैं जो कि आ जाएगा 19x। तो उसने कुल 19 पारियों में 19x run complete किए हैं। जब उसने 20वीं पारी खेली तो यहाँ पर 20वीं जब उसने पारी खेली तो प्रश्न ये कहा गया कि उसकी औसत रन संख्या एक कम हो गई। तो पहले x औसत था, अब x minus एक औसत हो जाएगा। अब यदि यदि आपके पास संख्या है और औसत है तो फिर से योग निकाल लीजिए, बीस एक्स माइनस वन, इस प्रकार से बीस एक्स माइनस बीस, ये आ गया एग्जैक्ट योग। बीस ये बीस पारियों का योग है, ये उन्नीस पारियों का योग है। अब उसने बीसवीं पारी में रन कितने बनाए हैं, दस रन। तो सबसे बढ़िया काम होगा कि आप बीस पारी की संख्या को उन्नीस पारी की संख्या से घटा दीजिए तो आपके पास में जो आएगा वो अंतर होगा। तो यहाँ पर बीस पारी में उसने रन कितने बनाए, बीस एक्स माइनस बीस, और उन्नीस पारी में रन कितने बनाए, उन्नीस एक्स। इस प्रकार से इन दोनों का जो अंतर होगा वही दस रन होगा, जो कि बीसवीं पारी में बनाए गए रन है। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो बीस एक्स में से उन्नीस एक्स को घटाएंगे तो एक्स बचेगा, यहाँ पर बचेगा माइनस बीस और ये बचेगा दस। अब इस इसको इस तरफ लेकर जाएंगे तो एक्स का बराबर आ जाएगा तीस। देखिए अब एक्स का मान आ चुका है और एक्स हमने क्या माना था, उन्नीस पारियों में उसके औसत रन कितने हैं, लेकिन हमसे पूछा क्या गया है, बीसवीं पारी तक औसत रन कितने हैं। तो बीसवीं पारी तक औसत रन एक कम हो गया था औसत में, तो इसका मतलब इस संख्या में से एक घटा दोगे तो आंसर उनतीस आएगा। तो ये बात आपको याद रखनी है कि बड़े केयरफुल क्वेश्चन को पढ़ना है। अब इसमें से उनतीस कहाँ पर दिया गया है, कहीं पर भी नहीं, तो इसका मतलब आंसर क्या आ जाएगा, नन। जब भी नन आंसर आता है तो आपको अपने आंसर पे श्योर होना चाहिए कि वही आंसर सही होगा। तो इस प्रकार से इसका आंसर नन होगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पर जाते हैं और अगला प्रश्न करते हैं कि सोलह परीक्षार्थियों का औसत अंक साठ पाया गया। देखिए प्रश्न पढ़ते से ही मुझे समझ में आ गया कि मुझे सोलह संख्या दी गई है और औसत साठ दिया गया है। अभी तक हम क्या करते आ रहे हैं, संख्या औसत यदि दोनों है तो निकालेंगे योग। अब सबसे पहले मैंने पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ा, लेकिन मुझे पहली बात में ये समझ में आ गया कि यहाँ पर मुझे करना क्या होगा इस लाइन को पढ़ के, लेकिन फिर भी पूरा क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। सो सोलह परीक्षार्थियों का औसत अंक साठ पाया गया, बाद में पाया गया बाद में पाया गया कि एक परीक्षार्थी का अंक सत्यासी के बदले पचपन और दूसरे परीक्षार्थी का अंक तिरतालीस के बदले उनसाठ लिखा गया है, तो सही औसत क्या होगा। तो देखिए इस प्रकार के जो एरर वाले क्वेश्चन होते हैं उसे हम समझ लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर कहा गया सोलह, तो संख्या कितनी हो गई सोलह, औसत कितना हो गया साठ। तो यहाँ पर हम योग निकाल लेते हैं।
सोलह गुणित में साठ करेंगे तो सोलह छः छियानवे यानी नौ सौ साठ। अब यहाँ पर नौ सौ साठ क्या आ चुका है, योग आ चुका है सोलह संख्याओं का, यानी सोलह परीक्षार्थियों का। तो अब आगे कहा गया बाद में पाया, पाया गया, यहाँ पर हमें योग तो पता चल गया है। अब यहाँ पर यह कहा गया कि एक परीक्षार्थी को सत्यासी के बदले पचपन अंक मिल गए हैं, यानी कि उसे मिलने चाहिए थे सत्यासी, लेकिन उसे मिल गए हैं पचपन। अब यहाँ पर इसका मतलब उसे कितने अतिरिक्त मिलने चाहिए थे जो कि इस योग में जुड़े नहीं हैं, तो वो होंगे बत्तीस। ये वो बत्तीस अंक हैं जो कि इस योग में नहीं जुड़े हैं क्योंकि उसे सत्यासी के बदले पचपन ही मिले हैं। अगला प्रश्न ये कहा गया है कि दूसरे को तिरतालीस के बदले उनसाठ मिल गए, यानी कि उसको कम मिलने थे लेकिन ज़्यादा लिख दिए गए। तो इसका मतलब इसका अंतर क्या कितना हो जाएगा, 59 में से हम 43 को माइनस कर देंगे। तो यहाँ पर गलत अंक चढ़े हैं 16। अब इस काम को सरलता देने के लिए मैं एक काम कर रहा हूँ, देखिए थोड़ा सा काम लंबा जाएगा लेकिन व्यवस्थित हो जाएगा। इस नौ सौ साठ में ये 32 अंक नहीं जुड़े हैं, तो सबसे पहले तो आप इस नौ सौ साठ में बत्तीस अंक को जोड़ दीजिए, क्योंकि प्रश्न क्या कहा गया है, सही औसत। सही औसत कब निकलेगा, जब आपके पास में सही योग आएगा। तो पहले तो सही योग निकाल लीजिए, और ये गलत योग है तो सबसे पहले नौ सौ साठ में ये अंक नहीं जुड़े हैं तो इस बत्तीस अंक को जोड़ दीजिए। तो यहाँ पर आ गया ये नौ सौ बयानवे। अब इसके बाद में दूसरे परीक्षार्थी के सोलह अंक ज़्यादा चढ़ गए हैं, तो ये ज़्यादा नहीं चढ़ने थे, तो ये आपको कम करना पड़ेगा। अब यहाँ पर सबसे पहले तो हम क्या कर लेते हैं कि इसमें जोड़ देते हैं बत्तीस को, तो यहाँ पर दो, छः और नौ और ये नौ सौ बावन आ गया है क्योंकि ये बत्तीस अंक कम जुड़े थे। अब इस सोलह अंक को हम घटाएंगे क्योंकि ये सोलह ज़्यादा जुड़ गए हैं, तो यहाँ बारह में से छः गया तो छः बच गया, यहाँ पर सात बच जाएगा और यहाँ पर नौ। अब देखिए ये एकदम करेक्ट आपका सम यानी योग आया है और सही योग से ही सही औसत निकलेगा। अब इस नौ सौ छिहत्तर संख्या को आप डिवाइड कर दीजिए सोलह से, जिससे क्या हो जाएगा कि आपको नौ सौ सोलह को नौ सौ छिहत्तर को सोलह से जब आप डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पर आपको एक सही औसत मिलेगा। तो चलिए करते हैं सो, न, सो, करते हैं सोलह छेंग छियानवे और एक बच गया सोलह एकम सोलह, तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, इकसठ। तो यहाँ पर इसका सही आंसर होगा इकसठ। मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा, वरना आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न करते हैं। एक परीक्षा में परीक्षार्थियों का औसत अंक सत्तर पाया गया। कंप्यूटर की त्रुटि के कारण पचास परीक्षार्थियों का अंक नब्बे से पचास आ गया, जिससे औसत घटकर साठ हो गया। परीक्षा में बैठने वाले कुल परीक्षार्थियों की संख्या कितनी होगी? हमें संख्या पर प्रश्न बन रहा है। तो देखिए सबसे पहले तो हम समझ लेते हैं प्रश्न को, धीरे-धीरे पढ़ धीरे-धीरे पढ़ते हैं और धीरे-धीरे आगे बढ़ते हैं। एक परीक्षा में परीक्षार्थियों का औसत अंक कितना पाया गया? सत्तर पाया गया। तो ध्यान से समझना है, यहाँ पर एक्चुअल पाया कितना गया, सत्तर, और परीक्षार्थियों की संख्या पूछी गई है।
तो यहाँ पर संख्या, औसत और योग। सबसे पहले तो हम एक बात कर लेते हैं कि यहाँ पर 70 औसत है, तो 70 एग्जैक्टली औसत दिया है। हमें छात्रों की संख्या नहीं पता, इसलिए आप एक्स मान लीजिए। इस प्रकार से 70x योग आ जाएगा इनके कुल अंकों का जो कि एक्स छात्रों को मिले हैं। कंप्यूटर की त्रुटि के कारण 50 छात्रों के साथ ऐसा हो गया कि उनके 90 अंकों की जगह 50 ही अंक लिखे गए हैं। तो यहाँ पर ध्यान से समझ लीजिए, प्रति छात्र के साथ में 90 की जगह 50 लिखा गया, मतलब हर एक छात्र को कितने अंक कम मिले हैं, चालीस अंक कम मिले हैं। ये 40 अंक जब कम मिले हैं एक छात्र को, तो ऐसा कितने छात्रों के साथ हुआ है, 50 छात्रों के साथ। तो ध्यान से समझिए, 50 छात्रों को 40 अंक कम मिले हैं। यहाँ पर ये संख्या है, इसलिए संख्या के ऊपर मैं हमेशा गोला लगा देता हूँ। तो संख्या 50 है और यहाँ 40 अंक कम मिले हैं, इसका मतलब कुल योग में 2000 अंकों की गलती होगी। तो इस प्रकार से समझ लीजिए, ये जो 70x योग आया है इसमें 2000 संख्या कम होगी। तो आगे बढ़ते हैं और कहा इससे हुआ ये कि 2000 योग कम होने से औसत घट करके 60 हो गया। तो इसका मतलब क्या हुआ, गणित में समझने वाली बात है। यहाँ पर यह कहा गया है कि यदि औसत 60 हो गया तो नई संख्या, नया औसत और नया योग क्या होगा। संख्या तो x ही रहेगी छात्रों की, क्योंकि वो तो बढ़ कम नहीं रही है, लेकिन औसत 70 की जगह 60 हो गया है। इस प्रकार से नया जो योग बनेगा वो बनेगा 60x। तो इस प्रकार से हमने कहा कि यहाँ पर 60x जो होगा और 70x जो होगा उसके बीच में अंतर 2000 का है। क्यों है? क्योंकि इस 70x में ये 2000 ऐड होता तो फिर गलती ही नहीं होती। तो इसका मतलब 70x योग में से 60x योग को आप घटाएंगे तो यहाँ पर जो मिलेगा वो 2000 होगा। अब यहाँ पर x का मान निकाल लेते हैं, तो ये होगा 10x बराबर में दो हज़ार, दो हज़ार, और यहाँ पर ये शून्य से शून्य काटेंगे तो x का मान कितना आ जाएगा, 200। तो यहाँ पर हमें प्रश्न क्या पूछा गया था, परीक्षार्थियों की संख्या, और हमने शुरुआत में ही परीक्षार्थियों की संख्या कितनी मानी थी, x। तो x का मान कितना आ गया, 200। तो इसका सही आंसर क्या होगा, 200। तो ये सही आंसर होगा इसका। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और एक और प्रश्न कंप्लीट करते हैं। यहाँ पर यह प्रश्न है, एक कक्षा में लड़कों की आयु का औसत लड़कियों की संख्या का दुगना है तथा कक्षा में 36 विद्यार्थियों में लड़के और लड़कियों का अनुपात 5:1 है। कक्षा में लड़कों की आयु का योग क्या है? तो देखिए ये क्वेश्चन बड़ा ही घुमाया गया है, लेकिन हम इसको बेसिक तरीके से लाइन दर लाइन करेंगे तो कंप्लीट क्वेश्चन कर पाएंगे। एक कक्षा में लड़कों की आयु का औसत, पहली बात तो लड़कों की आयु का औसत बोला गया है और लड़कियों की संख्या का वो दुगना है। फिर आगे ये कहा गया कक्षा में 36 विद्यार्थियों में लड़के और लड़कियां। तो ध्यान से समझिए, इस लाइन से हमें क्या समझ में आया है कि कक्षा में कुल बॉयज और गर्ल्स की संख्या जो है वो 36 है। मैं बार-बार कहता हूं, यदि आपके पास में योग या अंतर है तो अनुपात ढूंढने की कोशिश करिए। तो यहाँ पर बॉयज और गर्ल्स के बीच का जो अनुपात दिया गया है वो 5:1 है।
तो यहाँ पर पाँच अनुपात एक अनुपात आ गया है और बॉयज़ और गर्ल्स का योग है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बॉयज़ और गर्ल्स की संख्या निकाल लेते हैं, जिससे क्वेश्चन आसान हो जाएगा। तो यहाँ पर बॉयज़ के समतुल्य अनुपात कौन सा है, पाँच है। तो जिसके बारे में पूछा जाता है उसके समतुल्य अनुपात को ऊपर रखा जाता है, गुणा किया जाता है योग की राशि से, और क्योंकि योग की राशि से गुणा किया है इसलिए दोनों अनुपातों को नीचे क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। तो इस प्रकार से हम जब इसे सॉल्व करेंगे तो पाँच बटा में छः गुणा में छत्तीस, यानी कि छः छः छत्तीस। तो ये बॉयज़ की संख्या कितनी आ गई, तीस। इसी प्रकार से गर्ल्स की संख्या भी हम निकाल लेंगे। तो गर्ल्स के समतुल्य अनुपात कौन सा है, एक, जिसके बारे में पूछा जाता है वो ऊपर रखा जाता है, गुणा किया जाता है योग की राशि से, और नीचे दोनों अनुपातों को हम जोड़ देंगे। तो छः छः छत्तीस, छः एकम छः, तो गर्ल्स की संख्या कितनी आ गई, छः। अब देखिए आपके पास दोनों ही संख्या है बॉयज़ और गर्ल्स की। अब प्रश्न आसान हो जाएगा, क्योंकि प्रश्न क्या क्या कहा गया था, कक्षा में लड़कों की आयु का औसत, आपको आयु का औसत निकालना है, लड़कियों की संख्या का दुगना है। तो सबसे पहले तो बॉयज़ के लिए आप औसत को मान लीजिए, औसत को मान लीजिए कि x होगा बॉयज़ का औसत। अब ये जो बॉयज़ का औसत कहा गया है, लड़कों का औसत लड़कियों की संख्या का दुगना है। अब आपके पास लड़कियों की संख्या छः आ चुकी है, यानी कि औसत जो है वो लड़कियों की संख्या का दुगना है, मतलब x का मान कितना आ गया, बारह। तो औसत आपके पास आ चुका है और लड़कों की संख्या भी आपके पास में है, क्योंकि पूछा यह गया है प्रश्न में कक्षा में लड़कों की आयु का योग क्या है, आयु का योग पूछा है। अब देखिए योग कैसे निकलता है, संख्या, औसत और योग, यही तो हम शुरू से करते आ रहे हैं। अब लड़कों की संख्या कितनी है, हमने पहले ही निकाल ली थी, तीस है। औसत हमने निकाल लिया, लड़कों का औसत कितना है, बारह, जो कि अभी हमने यहाँ x के मान से निकाला है। और अब यदि आप योग निकालना चाहते हैं तो इस तीस में बारह का गुणा कर दीजिए, बारह तिया छत्तीस, तो इस प्रकार से ये टोटल क्या आंसर आ गया, तीन सौ साठ। तो इसका सही आंसर होगा तीन सौ साठ। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये लॉजिक समझ में आया होगा। इस वीडियो में मैं एडिटिंग नहीं कर पाऊंगा क्योंकि, तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। इसी प्रकार से आगे की क्लासेस भी हम कंटिन्यू रखेंगे। आपको यदि ये वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना है, ताकि मैं समझ सकूं कि ये इस पढ़, ये पढ़ाई का तरीका आपको समझ में आ रहा है। इस वीडियो को देखने के लिए thank you.